Hello guys, welcome back again. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर। और आज का जो वीडियो है वो है स्क्वैश खेल के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। आइए तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस खेल के इंट्रोडक्शन की, परिचय की, राइट। तो ये जो खेल है रैकेट और बॉल पर आधारित खेल है। इसमें दो खिलाड़ी सिंगल्स में और डबल्स में चार खिलाड़ी खेलते हैं। और ये जो इस खेल में जो कोर्ट इस्तेमाल किया जाता है वो चार दीवारों से घिरा हुआ होता है। और इस खेल में जो बॉल इस्तेमाल होती है वो एक खोखली होती है और रबर की बॉल होती है, राइट। और इस खेल का जो उद्देश्य होता है वो ये होता है कि बॉल को इस तरह हिट किया जाए कि बॉल जो है वो दीवार से जब टकरा कर वापस आए तो क्या है कि ओपोनेंट जो है उस बॉल को जो है डिफेंड ना कर पाए या उस बॉल को लीगली जो, जो रूल के अकॉर्डिंग होता उस तरह से ना खेल पाए, राइट। तो अब हम देख रहे हैं कि ये गेम किस तरह से खेला जाता है, उसका थोड़ा सा हम चित्र देख लेते हैं। तो देखिए इस खेल में क्या होता है कि बॉल को दीवार पे हिट किया जाता है, जैसा कि मैंने बताया आपको। और बॉल जो है वो एक टप्पे के साथ आपको खेलनी रहती है या आप डायरेक्टली फुल टॉस भी खेल सकते हैं, राइट। लेकिन अगर दो टप्पे होते हैं तो वो जो पॉइंट जो है वो माना जाता है, राइट। तो सेम बिल्कुल वैसे ही टेनिस के जैसे ही खेला जाता है। बस आप ये समझ सकते हैं कि ये जो है वो एक सिंगल कोर्ट का टेनिस है कि एक ही कोर्ट मतलब एक ही साइड का टेनिस है। जैसे कि टेनिस में नेट लगी होती है वो दोनों तरफ खेलते हैं, तो एक ही तरफ में दोनों खेल रहे हैं और नेट की जगह पर दीवार होती है, बस, राइट। आई होप आपको समझ में आया होगा। और आगे बढ़ते हुए अगर अभी समझ में नहीं आया तो आगे बढ़ते समझ में आपको आ जाएगा। तो अब हम बात करें इस खेल से जुड़े इतिहास की, हिस्ट्री की, राइट। तो ये जो खेल है वो फ्रांस से शुरू हुआ था पंद्रह सौ ईस्वी में, जब इस खेल को मनोरंजन के तौर पे खेला जाता था। अब जो लेकिन उसका जो आधुनिक पार्ट है वो उसकी शुरुआत इंग्लैंड से हुई थी 1830 ईस्वी में, जब इसको स्कूल लेवल पर एज अ कंपटीशन खेले जाने लगा था। फिर उन्नीस सौ फिर 1904 में फिलाडेल्फिया पेंसिल्वेनिया में जो दुनिया का सबसे पहला स्क्वैश का एक कोई संघ है वो प्रॉपर वो बना था, जिसको United States Squash Racket Association USSRA कहा जाता था, राइट। अब इसको अमेरिकी स्क्वैश के नाम से जाना जाता। फिर 1907 में एक समिति बनी थी इनके जो स्क्वैश का स्टैंडर्ड जो है उसको तय करने के लिए, राइट। फिर जो खेल है उसका एक एक बिल्कुल एक प्रॉपर रूप से एक कंपटीशन के तौर पे निर्माण हुआ। फिर ये जो खेल है तीन खेलों से मिलकर स्क्वैश जो है कहलाया, राइट। वैसे तो कई कई उसमें लिखा होगा कि पांच खेलों से मिलके बना है ये, लेकिन स्क्वैश जो है वो तीन खेलों से मिलके बना है। हाँ, जो इनकी जो उपसमिति बैठी थी जो स्टैंडर्ड तय करने वाली, उनमें जो है वो पांच खेल के जो जो मेन एसोसिएशन है वो बैठे थे, राइट। तो अगर हम एसोसिएशन की बात करें कि समिति में कितने शामिल थे, तो पांच खेल के एसोसिएशन जो थे वो शामिल थे। लेकिन अगर हम इस खेल को ये बात करें कि ये खेल किन किन से मिलके बना है, तो ये तीन खेलों से मिलके बना है, राइट। लेकिन अब इसमें और ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो मुझे नहीं लगता एग्ज़ाम में कोई ज़्यादा रिलेवेंट है या कोई ज़्यादा पूछे जाने की संभावना है। आगे बढ़ते हैं हम।
अब हम बात करते हैं इसकी जो सबसे बड़ी गवर्निंग बॉडी की। तो इसकी जो गवर्निंग बॉडी है वो क्या है? विश्व स्क्वैश महासंघ डब्ल्यू एस एफ, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी द्वारा इसको मान्यता प्राप्त है, लेकिन ये ओलंपिक खेलों का अभी तक हिस्सा नहीं है, राइट। देखिए इसको आईओसी जो है इससे मान्यता तो प्राप्त है, किसको? विश्व स्क्वैश महासंघ को, लेकिन ये अभी तक ओलंपिक खेलों में शामिल नहीं है। अगर ये क्वेश्चन आ गया कि ओलंपिक खेलों में कौन सा खेल शामिल नहीं है, राइट, तो ऐसा पूछा जा सकता है। तो उसमें अगर स्क्वैश आया तो स्क्वैश ओलंपिक खेलों में शामिल नहीं है, बल्कि जबकि उसको आईओसी से मान्यता प्राप्त है उसके बाद भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम बात कर रहे हैं इस खेल से जुड़े कोर्ट की, राइट। तो देखिए जो कोर्ट है वो इस तरह से होता है, इस तरफ चारों तरफ से दीवारों पर ये बंद होता है, राइट, इस तरह से। इस तरह से भी दो और दीवार होती हैं, लेकिन इसमें हम ये दो दीवार को हटाकर इसलिए देख रहे हैं ताकि हम अच्छे से अंदर का व्यू जो है वो देख सके, जो ज़रूरी है जानना उसके बारे में, राइट। अब इसमें हम इसकी लंबाई चौड़ाई की बात करते हैं तो कोर्ट की जो चौड़ाई है वो कितनी होती है? 6.4 मीटर, और लंबाई कितनी होती है? 9.75 मीटर, राइट। इसकी जो आउटलाइन की ऊंचाई, अगर हम फ्रंट वॉल की बात करें तो आउटलाइन की ऊंचाई 4.57 होती है, और अगर हम यहाँ बात करें तो 2.13 होती है, लगभग आधी होती है साइड वॉल में। जब साइड वॉल से जब आ, सामने की तरफ हम नीचे की तरफ उतरते आते हैं, ये जो स्लोप है इस तरह से बनता है लाइन का, तो लगभग ये यहाँ पर आधी बचती है, राइट। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये आ, कितनी लंबाई कितनी चौड़ाई होती है, राइट। हम देख लेते हैं इनकी लाइंस जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि सर्विस लाइन, आउटलाइन। आउटलाइन के अगर बाहर टच होता है, यहाँ कहीं पे बॉल टच हो रही है दीवार पे तो फाउल माना जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, राइट। सेम इस तरफ अगर इस तरह से बॉल टच हो रही तो आउट माना जाएगा। और ये देखिए ये बिल्कुल वैसे ही काम करता है जैसे कोर्ट होता है ना, जैसे मैं अगर टेनिस का एक कोर्ट थोड़ा सा ड्रॉ करके बताऊं उतने अच्छे से तो शायद मैं ना कर पाऊँ। जैसे कि ये बाउंड्री होती है, राइट, यहाँ पे बीच में नेट लगी होती है, इस तरीके से नेट लगी होती है। तो ये जो लाइंस होती है ना ये, राइट, ये भी ये बिल्कुल वैसे ही काम करती है आउटलाइन, राइट। इनके बाहर अगर बॉल गिरी तो फाउल माना जाता है, तो सेम इसमें भी अगर इन आउटलाइंस के बाहर अगर बॉल गिरी तो फाउल माना जाता है, राइट। यहाँ पर टिन होती है, एक लाइन होती है टिन, या हम ये बोल सकते हैं एक पट्टी टाइप से होती है, तो इस पर अगर बॉल टकराती है तो भी फाउल माना जाता है। और इसका रीज़न ये है कि ये जो पट्टी है, यहाँ पर अगर बॉल टकराएगी और बॉल जो है अगर ड्रॉप शॉट खेलेगा कोई खिलाड़ी तो सामने वाले खिलाड़ी के पास कोई चांस ही नहीं है, राइट। तो कम से कम इतना चांस तो बने कि खिलाड़ी जो है सामने वाला उसको एक, उसके लिए एक कवर करना पॉसिबल हो जाए, राइट। और हम इसको आगे जब टर्म देखेंगे तो और अच्छे से क्लियर कर लेंगे, तो वहाँ आपको और समझ में आ जाएगा। अब मैं इसको क्लियर करता हूँ। हाँ, ये जो होते हैं ये सर्विस बॉक्स होते हैं, ये दोनों तरफ होते हैं, एक प्लेयर का एक होता है, एक दूसरे प्लेयर का होता है। और ये जो इन दोनों प्लेयर के एरिया को बीच में डिवाइड कौन करती है, हाफ लाइन डिवाइड करती है, हाफ कोर्ट लाइन जो है वो डिवाइड करती है। आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। और अगर कुछ चीज़ें क्लियर नहीं होंगी तो वो आगे क्लियर हो जाएंगी। पूरा देखिए वीडियो, आगे चलते हैं हम। अब हम बात करते हैं रैकेट और बॉल की। हमने कोर्ट को समझ लिया, अब दो और ज़रूरी चीज़ें हैं, रैकेट और बॉल जो इस्तेमाल की जाती है इस खेल में, वो किस तरह से होते हैं, राइट। तो देखिए जो रैकेट है उसकी जो लेंथ है, मैक्सिमम लेंथ कितनी होनी चाहिए, वो छः सौ, छः सौ छियासी मिलीमीटर, या हम बात करें इंच में तो 27 इंच इतनी हो सकती है, राइट। और उसका जो ये वाला एरिया है वो कितना चौड़ा हो सकता है, वो 8.5 इंच, या अगर हम मिलीमीटर में बात करें तो 215 मिलीमीटर जो है वो हो सकता है, राइट। लेकिन अगर हम इसके वज़न की बात करें तो वो कितना होना चाहिए, इसका जो वज़न है वो मैक्सिमम 255 ग्राम जो है वो होता है, राइट। लेकिन जो ज़्यादातर यूज़ किया जाता है वो 90 ग्राम से लेके 150 ग्राम के बीच में यूज़ जो है वो क्लिक किया जाता है, राइट। तो मैक्सिमम जो स्टैंडर्ड है वो 255 ग्राम का है, लेकिन 90 से 150 ग्राम का जो बल्ला है वो ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बॉल की बात करते हैं तो बॉल का जो हम अगर बॉल का डायमीटर अगर हम देखें तो ये डायमीटर है, तो इसको हम देखें तो ये कितना होता है, उनतालीस दशमलव पाँच से चालीस दशमलव पाँच मिलीमीटर के बीच होता है, राइट। और अगर हम इसके वज़न की बात करें, वेट की बात करें तो 23 ग्राम से 25 ग्राम के बीच इसका वज़न जो है होता है। और बॉल जो है वो रबड़ की बनाई जाती है और खोखली होती है, राइट। और बॉल के ऊपर ये जो दो डॉट बने होते हैं इनका भी कोई मतलब होता है, उसको भी हम समझ लेते हैं कि जो डबल डॉट है वो बॉल बहुत ज़्यादा स्लो होगी, कम बाउंस करेगी। अगर पीले कलर का डबल डॉट है तब, अगर पीले कलर का सिंगल डॉट है तो बॉल थोड़ी स्लो होगी लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं होगी और बाउंस भी थोड़ी करेगी, राइट। और जो रेड कलर का अगर डॉट होता है तो वो मीडियम बॉल होगी, स्पीड उसकी मीडियम होगी और वो थोड़ा सा जंप करेगी, राइट। और अगर ब्लू डॉट होगी तो वो बॉल फास्ट होगी और, और बॉल के कंपैरिजन में वो थोड़ा सा जंप भी ज़्यादा करेगी।
तो आइए अब हम बात करते हैं टर्म्स की, शब्दावली की। तो इनमें हम मुख्य शब्दावली बस पढ़ रहे हैं, जो इम्पोर्टेंट है वो बस पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले रैम, ये एक पॉइंट सिस्टम है। पॉइंट अरेली टू इलेवन ये भी एक पॉइंट सिस्टम है। एक और यूज़ होता है पॉइंट अरेली टू फिफ्टीन, यहाँ इलेवन की जगह फिफ्टीन लिखा होता है, वो भी एक पॉइंट सिस्टम होता है, लेकिन ज़्यादातर पॉइंट अरेली टू इलेवन ये यूज़ होता है आजकल। उसके बाद हम आते हैं दूसरी लाइन में। तो दूसरी लाइन में जो ज़्यादातर शब्दावली दी हुई है वो गेम में जो यूज़ होते हैं शॉट्स वगैरह या जो भी चीज़ें यूज़ होते हैं वो शब्दावली में दिए हुए हैं, जैसे बोस्ट हो गया, ड्राइव हो गया, ड्रॉप हो गया, हॉट बॉल हो गया, किल हो गया, लेट हो गया, लॉब हो गया, रेल हो गया, रीड्रॉप हो गया, रिटर्न हो गया, रिवर्स हो गया, सर्विस बॉक्स हो गया, शॉर्ट लाइन हो गया, द टी हो गया, द टिन हो गया और वॉली हो गया, राइट। तो जो लाइंस के बारे में वो तो हम पहले देख चुके हैं, बाकी जो शॉर्ट्स वगैरह हैं या और कुछ चीज़ें हैं वो हम आगे शब्दावली में बिल्कुल वन बाय वन क्लियर करेंगे जैसे हम करते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो खिलाड़ी हैं, जो विशेष खिलाड़ी होते हैं, जो स्पेशल कुछ उनमें होता है, तो उनको चार प्रकार से बांटा गया, राइट। पावर प्लेयर होता है, शॉट मेकर होता है, एट्रीवर होता है, रिट्रीवर होता है, राइट। तो ये जो है इस तरह से खिलाड़ियों की जो स्पेशल है वो क्वालिटी के आधार पर खिलाड़ियों को जो बांटा जाता है, राइट। तो इस टाइप से चार टाइप से खिलाड़ी होते हैं, राइट। तो अब हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं टर्म डिटेल में। तो यहाँ पर तीन टर्म हैं, वो मैं क्लियर कर देता हूँ, राइट। तो देखिए सर्विस जो है ये ज़्यादातर बहुत सारे खेलों में आपने देखा, वॉलीबॉल में देखी होगा और टेनिस में देखा होगा और इसी टाइप के और भी गेम, बैडमिंटन, इस टाइप की गेम में आपने देखा होगा, राइट। तो सर्विस ये कोई ये कॉमन टर्म है, ये एग्ज़ाम में आएगी नहीं, लेकिन इसके बारे में जानना ज़रूरी है ताकि आपको गेम के बारे में पता चले। सर्विस लाइन क्या होती है और सर्विस बॉक्स, ये तीन टर्म हम अभी देखने वाले हैं। देखिए सर्विस क्या होता है ये बहुत सारे लोगों को पता होगा, जो मेरा वीडियो पहले देख चुके हैं उनको तो पक्का पता होगा, राइट। तो सर्विस क्या होता है, जो पहला शॉट लिया जाता है उसको सर्विस बोला जाता है। अब पहला शॉट कौन लेगा ये कैसे तय होता है, तो जैसे टॉस होता है क्रिकेट में या किसी फुटबॉल जैसे गेम में होता है, तो वैसे ही इसमें क्या होता है कि जो रैकेट होता है उसको फ्लिप किया जाता है, राइट। रैकेट फ्लिप करके डिसाइड किया जाता है, रैकेट को घुमाकर जो जिस तरीके से कॉइन होता है वैसे ही रैकेट को क्या करते हैं, ज़मीन पे ऐसे रख के और ऐसे उल्टा रख के उसको घुमा दिया जाता है, फ्लिप कर दिया जाता है गोल गोल। फिर जैसा गिरता है उसके आधार पर डिसाइड करता है खिलाड़ी कि कौन सर्विस करेगा, राइट। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो सर्विस होती है। अब यहाँ पर सर्विस का थोड़ा मैं कुछ रूल बता देता हूँ। यहाँ पर क्या होता है कि जो सर्विस, जैसे कि सर्विस कोई प्लेयर यहाँ पर ये खड़ा हुआ, ये सर्विस करेगा, राइट। यहाँ पर कोई प्लेयर खड़ा है, अब ये जो शॉट मारेगा ना, इसको शॉट जो लेना है वो इतने एरिए के बीच में लेना है जस्ट, राइट। यहाँ पर शॉट नहीं ले सकता वो।
यहाँ पर जो है वो शॉट नहीं ले सकता, उसको इतने एरिया में ही शॉट लेना है। आउटलाइन और सर्विस लाइन के बीच में, और वो भी फ्रंट वॉल पे इतने एरिए में बॉल जो है वो लगनी चाहिए। अगर इसके नीचे लगती है तो भी फाउल होगा, और कहीं और लगती है इतने एरिए के अलावा तो भी फाउल होगा, राइट। तो ये है फ्रंट वॉल में कहाँ लगना चाहिए, तो ये पता चल गया। अब उसके बाद जैसे कि खिलाड़ी ने यहाँ से बॉल यहाँ मारी, राइट, तो बॉल जो है वो दूसरे सर्विस बॉक्स के पास में आनी चाहिए, राइट, तभी वो सर्विस जो है वो लीगल मानी जाती है। तो आई होप आपको सर्विस पता चल गई होगी। अब यहाँ पर सर्विस लाइन क्या है, तो ये है सर्विस लाइन, ये मैं शायद पहले भी बता चुका हूँ, ये सर्विस लाइन होती है, यहाँ पर हो गया, ये मैंने बता दिया। और सर्विस बॉक्स क्या होता है, सर्विस बॉक्स ये होता है, यहाँ पर प्लेयर खड़े होके सर्विस करता है, या फिर कम से कम एक पैर जो है सर्विस बॉक्स में होना चाहिए, तभी जो है वो सर्विस जो है तभी लीगल मानी जाती है। तो आई होप आपको ये तीन टर्म क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं हम। तो अब हम अगली टर्म देख रहे हैं क्या, बोस्ट। तो बोस्ट क्या होता है कि जब साइड वॉल से टकराकर अगर बॉल सामने वाली या फ्रंट वॉल में लगे और फिर रिटर्न आती तो उसको बोस्ट बोला जाता है उस शॉट को, राइट। जैसे कि हम यहाँ देखते हैं कि ये एक जैसे कोई प्लेयर खड़ा है, अब इसने साइड वॉल में शॉट खेला और फ्रंट वॉल में टकराया और फिर रिटर्न आया वापस, राइट। तो इस शॉट को क्या बोला जाता है, बोस्ट बोला जाता है, राइट। तो आप जिस साइड है उसी साइड की अगर साइड वॉल से इस शॉट को खेलते हैं तो बोस्ट बोला जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब हम देख रहे हैं अगली टर्म क्या, ड्राइव, राइट। तो ड्राइव क्या होता है, एक सामान्य ग्राउंड स्ट्रोक जो आमतौर पर गुड लेंथ पर मारा जाता है, राइट। देखिए क्या है यहाँ पर, क्या बात की गई है, ग्राउंड स्ट्रोक। देखिए यहाँ पर ग्राउंड तो है नहीं, हम ग्राउंड में नहीं खेल रहे हैं, तो ग्राउंड स्ट्रोक क्या है। देखिए ग्राउंड स्ट्रोक का मतलब ये है कि नीचे की तरफ, ज़मीन की तरफ, ग्राउंड की तरफ, राइट। आई होप आपको इतना तो क्लियर हुआ होगा अभी तक जो वीडियो मेरे देखे हैं उसके हिसाब से। तो ग्राउंड स्ट्रोक क्या है, नीचे की तरफ। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा और क्लियर कर दे, जैसे कि ये कोई शॉट है, एक शॉट आप मारते जो नीचे की तरफ आता है, ये उसकी बात हो रही है ग्राउंड स्ट्रोक। एक शॉट अगर आप यहीं पे खेलेंगे वो ऊपर की तरफ हवा में जाएगा उल्टा, राइट। तो उसको नहीं, जो नीचे की तरफ आता है वो ग्राउंड स्ट्रोक की यहाँ पर बात चल रही है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा, राइट। जैसे कि आप फ्रंट वॉल में टकराकर नीचे की तरफ आएगा ग्राउंड स्ट्रोक, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि एक सामान्य ग्राउंड स्ट्रोक जो आमतौर पर गुड लेंथ पर खेला जाता है। गुड लेंथ क्या होती है, वो लेंथ जिस लेंथ पर हम एक से अधिक प्रकार के शॉट खेल सकते हैं, या, या तो हम ड्राइव खेल सकते हैं या फिर कुछ ऐसे शॉट खेल सकते हैं जो ड्राइव से थोड़े अलग होते हैं, राइट। तो एक ऐसी लेंथ जिस लेंथ पे बहुत प्रकार के शॉट खेल सकते हैं या हम डिसाइड नहीं कर पाते कि कौन सा शॉट खेलें, तो उसको बोला जाता है गुड लेंथ, राइट। तो ड्राइव यही होता है कि एक ऐसा ग्राउंड स्ट्रोक जो आमतौर पर गुड लेंथ में खेला जाता है उसको क्या बोला जाता है, ड्राइव बोला जाता है। लेकिन यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं गुड लेंथ, आप ड्राइव गुड लेंथ के अलावा भी इस खेल में खेल सकते हैं, क्योंकि इस खेल में बॉल जो है वो इतनी बाउंस नहीं करती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि बॉल जो है वो इतनी गर्म स्टेट पर नहीं पहुँच पाती कि जिस पे आप ड्राइव जो है वो उसी सेम लेंथ पर ड्राइव खेल पाएँ, राइट। जैसे कि आपकी बॉल जो है वो थोड़ा कम गर्म है तो आपको थोड़ा सा कम हाइट पे मिलेगी। अगर बॉल जो है वो ज़्यादा गर्म हो गई है या या मैच का लगभग एंडिंग चल रहा है तो बॉल जो है वो थोड़ा सा और बाउंस होकर आएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है, बॉल के हिसाब से खेला जाता है, राइट। आप आई थिंक इतना क्लियर हो गया होगा। तो ड्राइव सिंपल वो शॉट होता है जो सीधे बैट से खेला जाता है। किसी भी जहाँ पर भी किसी भी गेम में ड्राइव होगा वो सीधे बैट से ही खेला जाएगा, राइट। तो उसको क्या बोला जाता है, ड्राइव बोला जाता है। मैं बता दे रहा हूँ अगर समझ में ना आया। जैसे कि ये है सिंपल, आपने सीधा सीधा फ्रंट वॉल में मारा और वो नीचे की तरफ आया, या तो यहाँ आ गया नीचे की तरफ, या फ्रंट वॉल से टकरा के अगर साइड वॉल से भी टकरा गया ना नीचे की तरफ, लेकिन नीचे की तरफ आया है ना, तो उसको क्या बोला जाता है, ड्राइव बोला जाता है, राइट। आई होप क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं हम। अब अगला जो टर्म है वो क्या है, ड्रॉप एंड रीड्रॉप। ये दो टर्म हम अभी समझ रहे हैं, दोनों एक ही है। देखिए, एक ऐसा शॉट जो छोटा गिरे और आमतौर पर टिन के बहुत अधिक ऊपर ना हो, राइट। या एक ऐसा शॉट जो छोटा गिरे। यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि जैसा कि यहाँ पर आप खड़े हैं और ये जो शॉट है बहुत ही छोटी ऊंचाई पर आए, बहुत ही छोटी ऊंचाई पर जितनी आवश्यकता है बस उतनी ही ऊंचाई हो, ज़्यादा ऊंचाई ना हो। तो कितनी सबसे कम ऊंचाई कितनी होती, कम से कम आपको टिन के ऊपर तो मारना पड़ता है, जो मैंने शुरू में बताया था। अगर आप इससे टिन पे मार देंगे तो आपको फाउल लग जाएगा, राइट। तो आप ये जो टिन है इसके जस्ट ऊपर थोड़ा सा ऊपर अगर आपने मारा और वहीं के वहीं क्या हो गया, गिर गया, तो इसको क्या बोला जाता है, ड्रॉप बोला जाता है। ड्रॉप मेनली कैसा खेला जाता है, पास में जाकर खेला जाता है। फ्रंट वॉल के आप पास जाएंगे तब आप ड्रॉप खेल पाएंगे। थोड़ा सा मैं अच्छे से बता दें, जैसे कि ये टिन की हाइट है, छोटी हाइट, राइट। तो यहाँ पर ये छोटी टकराए बॉल, यहाँ पर टकराए, राइट। आपने जैसे कि ये शॉट खेला, आप यहाँ पर पास में, तो आपने यहाँ पर शॉट खेला, यहाँ पर ऐसा डायरेक्शन हो, यहीं के यहीं ये नीचे गिर जाए बिल्कुल तुरंत के तुरंत, वहीं के वहीं दब जाए, तो इसको बोला जाता है ड्रॉप शॉट बोला जाता है, राइट। एक ऐसी ऊंचाई पर जो, जो सबसे मिनिमम होती है मारने के लिए, लीगली सबसे मिनिमम ऊंचाई होती है, वहाँ पर अगर आप हल्का खेल के बिल्कुल पुश करके और आप पॉइंट गिराने की कोशिश करते हैं, उसको बोला जाता है ड्रॉप बोला जाता है, राइट। ये मेनली आप फ्रंट वॉल के पास में आकर खेलते हैं तभी सक्सेस होता है। दूर से आप इस शॉट को नहीं खेल सकते क्योंकि इतना एक्यूरेट खेल पाना, दूर से बिल्कुल टिन के जस्ट ऊपर टकराए, इतना एक्यूरेट शॉट खेल पाना बहुत मुश्किल होता है, राइट। तो मेनली इसको फ्रंट वॉल के पास में आकर खेला जाता है, बिल्कुल छोटी ऊंचाई पर इसको खेला जाता है और वहीं के वहीं ये बिल्कुल हल्का सा दबा दिया जाता है, इसको बोला जाता है ड्रॉप शॉट, राइट। अब अब क्या है कि जैसे आपने ड्रॉप खेल दिया और अगला प्लेयर भी जल्दी से दौड़ के आके अगर अगला प्लेयर भी जल्दी से दौड़ के आके खेल जाए उसी ड्रॉप को और उसी ड्रॉप को फिर से वो सेम ड्रॉप ही खेल दे तो उसको बोला जाता है रीड्रॉप बोला जाता है। कहने का मतलब ये है कि आपने ड्रॉप खेला और उसका काउंटर शॉट आपके अपोनेंट प्लेयर का भी ड्रॉप आ गया तो उस जो आपका अपोनेंट प्लेयर जो ड्रॉप खेलेगा उसको रीड्रॉप बोला जाएगा, राइट। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम बात कर रहे हैं हॉट बॉल की, राइट। तो हॉट बॉल क्या होता है? हॉट बॉल उस अवस्था को कहते हैं जब बॉल बाउंस होने लायक गर्म हो जाती है। इसके लिए थोड़ा सा वार्म अप खेला जाता है जो चार मिनट का दोनों तरफ होता है, राइट। तो कहने का मतलब ये है कि हॉट बॉल क्या होती है कि जब बॉल बाउंस होने लगे तो उसको हॉट बॉल बोला जाता है। देखिए क्या होता है कि जो स्क्वैश की बॉल है वो ज़्यादा उछलती नहीं है, राइट। जब गेम शुरू नहीं होता है तब वो बॉल बिल्कुल डेड होती है, बिल्कुल नहीं उछलती है। लेकिन जब उस पर कुछ शॉट लग जाती है तो बॉल इतनी गर्म हो जाती है वो थोड़ा उछलने लगती है जिससे गेम हो सके, राइट। तो उसके लिए क्या होता है कि एक चार मिनट का दोनों तरफ चार चार मिनट का क्या खेला जाता है, वार्म अप खेला जाता है दोनों तरफ चेंज कर करके, राइट। तो उससे क्या होता है कि बॉल जो है थोड़ी गर्म हो जाती है और जो बॉडी है वो भी गर्म हो जाती है, दोनों हो जाती है, राइट। तो जो वार्म अप मैच चार मिनट का खेला जाता है उसके बाद जब बॉल जो है वो बाउंस होने लायक पहुँच जाती, स्थिति में पहुँच जाती है, राइट, उस स्टेट में पहुँच जाती है, या हम ये बोले इंग्लिश में कि बाउंसियर स्टेट में पहुँच जाती है, तब उसको क्या बोला जाता है, हॉट बॉल बोला जाता है, राइट। आगे बढ़ते हैं। तो हम देख रहे हैं कौन सी टर्म किल देख रहे हैं हम। किल क्या होता है कि एक हार्ड हिट या एक तेज़ी से पावरफुल शॉट जो है, जो एक पॉइंट को निश्चित कर दे, उस शॉट को क्या बोला जाता है, किल शॉट बोला जाता है। कुल मिला के क्या है कि जो एक पॉइंट को किल कर दे ऐसा शॉट जो है वो क्या कहला जाता है, किल शॉट कहलाता है। अब ये शॉट कब खेला जाता है वो मैं आपको बता दूँ, थोड़ा सा आपको और समझ में आएगा। जैसे कि आपको पता चल गया कि आपका जो अपोनेंट है वो इतना दूर रह गया कि अब आप फ्रंट वॉल पे मार के अगर तेज़ शॉट मारेंगे तो वो प्लेयर जो है वो आपके वो शॉट तक नहीं पहुंच पाएगा। तो आप उसको निश्चित करने के लिए और तेज़ खेलने की कोशिश करते हो और पावरफुल मारने की कोशिश करते हो, तो उस शॉट को क्या बोला जाता है, किल बोला जाता है। आई होप क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं। तो अगला जो टर्म है वो क्या है, लेट और no let, right. Let and no let, ये दोनों टर्म को हम एक साथ क्लियर करने वाले हैं। देखिए ये क्या होता है, एक रेफरी के लिए कॉल होता है एक प्लेयर के द्वारा, राइट। एक रेफरी के लिए कॉल होता है प्लेयर के द्वारा। ये इसकी स्पेलिंग थोड़ी आई थिंक मिस्टेक हो गई, रेफ, राइट। तो रेफरी के लिए कॉल होता है उसको क्या बोला जाता है, लेट बोला जाता है, राइट। तो लेकिन वो जो कॉल है रेफरी को, अगर वो कॉल सही रहती है तो उसको लेट बोला जाता है, अगर रेफरी को कॉल गलत रहती है तो उसको नो लेट बोला जाता है। अब ये कैसे मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि कोई प्लेयर है अगर आप, आपका अपोनेंट प्लेयर है कि वो कुछ डिस्टर्बेंस पैदा कर रहा है आपके रास्ते में, देखिए क्या होता है कि इस गेम में कोई डिवाइडर नहीं होता है दोनों प्लेयर के बीच में, राइट। जैसे कि टेनिस में, लॉन टेनिस में क्या होता है कि बीच में नेट लगी होती है, इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है, एक ही साइड दोनों प्लेयर खेलते हैं और दोनों एक दूसरे के रास्ते में आ सकते हैं अगर उनको शॉट खेलना है तो, राइट। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि इस तरह से सामने आ जाते हैं कि डिस्टर्बेंस लगता है और शॉट नहीं खेल पाती या विजन ब्लॉक हो जाता है, तो उस कंडीशन में आप जो है वो लेट कॉल कर सकते हैं रेफरी के लिए। अगर लेट कॉल किया जाता है वो रेफरी को ऐसा लगता है कि हाँ डिस्टर्ब हुआ है, तो रेफरी लेट प्रोवाइड कर देता आपको। तो वहाँ पर जो है वो अगर आप उस शॉट को नहीं खेलते तो कोई दिक्कत नहीं, आपको पॉइंट नहीं जाता। लेकिन अगर कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ, अगर आप शॉट नहीं खेल पाए और डिस्टर्बेंस भी नहीं, तो आपको नो लेट दिया जाता है और सामने वाले अपोनेंट प्लेयर को पॉइंट जो है वो मिल जाता है, राइट। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं हम। तो अब हम बात कर रहे हैं अगली टर्म की, लॉब की, राइट। तो लॉब क्या होता है कि एक ऐसा शॉट होता है जो हल्का सा खेला जाता है और वो फ्रंट वॉल में लगने पर, सामने वाली दीवार में लगने पर ऊपर हवा में थोड़ा ऊंचा जाता है, राइट। तो इसको क्या बोला जाता है, लॉब बोला जाता है। जैसे कि मैं थोड़ा ड्रॉ करके आपको समझाता हूँ कि ये कौन सी वॉल है, ये फ्रंट वॉल है, राइट। और मान लीजिए आप शॉट लेने के लिए यहाँ पर खड़े हैं और आपने शॉट लिया ऐसा और शॉट ऊपर गया, राइट। तो इसको क्या बोला जाता है, लॉब बोला जाता है, राइट। तो ये बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे एक ग्राउंडेड शॉट होता है। ग्राउंडेड शॉट किस तरह से खेला जाता है, इस तरह से खेला जाता है और नीचे की तरफ आता है। उसका उल्टा होता है लॉब, राइट, जो कि हवा में खेला जाता है। लेकिन ये फ्रंट वॉल से लगकर जब ऊपर हवा में जाता है तब इसको लॉब बोला जाता है, राइट। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। और थोड़ा सा हम इस पिक्चर में देख लेते हैं। थर्ड अटेम्प्ट में इन्होंने शॉट खेला, वो लॉब है, राइट। ये यहाँ पर ये पहला शॉट खेला, ये दूसरा, अब ये थर्ड अटेम्प्ट देखना, ये वाला, ये हवा में खेला, ऊपर आया, तो इसको बोला जाता है लॉब शॉट। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं हम। अगला है क्रॉस कोर्ट। ये बहुत ही सिंपल है क्रॉस कोर्ट। जब फ्रंट वॉल से टकराकर कोर्ट के दूसरी तरफ क्रॉस कर कर जब शॉट लगाया जाता है या बॉल जो है वो फ्रंट वॉल से टकराकर क्रॉस करके दूसरी तरफ आ जाती है, तो उसको क्रॉस, क्रॉस शॉट बोला जाता है। जैसे इस पिक्चर में आप देखना कि वो जो शॉट लगाया है वो दूसरी तरफ आ जाता है। जैसे कि ये थोड़ा सा मैं और अच्छे से समझाने के लिए बना के बता दे रहा हूँ आपको। जैसे कि ये साइड वॉल है, ये साइड वॉल है, ये फ्रंट वॉल है, राइट। तो जैसे कि आप ये खड़े हैं, आपका अपोनेंट है, मान का जो कोर्ट है वो इस साइड है, तो आपने ऐसा शॉट खेला और वो क्रॉस करके इस तरफ आ गया, राइट। तो इसको बोला जाता है क्रॉस कोर्ट बोला जाता है। ये कब अच्छा रहता है, जब आपके साथ में ही, जैसे कि कोई अपोनेंट प्लेयर है वो आपके आसपास यहाँ कहीं पर है और आपने क्रॉस कोर्ट खेल दिया, तो उसके लिए कवर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो हो सकता है कि आपको पॉइंट मिल जाए। तो ये एक प्रकार का शॉट होता है जो आपको पॉइंट देने के लिए सहायक होता है, राइट। आई होप क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं।
अब हम देख रहे हैं रिवर्स। रिवर्स क्या होता है? ये बिल्कुल वोस्ट जैसा ही होता है, जस्ट वोस्ट जैसा होता है रिवर्स, लेकिन इसमें बस अंतर ये होता है कि जब बॉल पहले विपरीत साइड वाले वॉल में टकराए, उसके बाद फ्रंट वॉल से टकराए। वहाँ पर क्या होता था कि उसी साइड वॉल, जिस साइड आप हो उसी साइड की जो वॉल है वहाँ पर टकरा कर फिर फ्रंट वॉल में टकराए तो उसको वोस्ट बोलते हैं। लेकिन रिवर्स किसको बोलते हैं? जब जो साइड वॉल है वो दूसरी तरफ हो और वहाँ टकरा के फिर फ्रंट वॉल में टकराए, उसको रिवर्स बोलते हैं। आइए देखते हैं थोड़ा सा, मैं ड्रॉ करके आपको बता रहा हूँ। जैसे कि ये कोड ड्रॉ कर दे रहा हूँ इसका, इस तरीके से रहता है, राइट। तो ये हमने एक थोड़ा सा देख लिया। तो यहाँ मान लीजिए ये साइड वॉल है, इस साइड भी साइड वॉल है, ये फ्रंट वॉल है, राइट। तो मान लीजिए कि आपने यहाँ से शॉट मारा, आप इस साइड है, आपका साइड ये है, राइट। तो यहाँ से आपने मारा, दूसरे कलर में बता रहा हूँ आपको, यहाँ से टकराया, राइट, और इस साइड गया और वापस आया। तो अपोजिट साइड वॉल में टकराकर अगर फ्रंट वॉल से टकराकर फिर वापस आती है तो इसको क्या बोला जाता है? रिवर्स बोला जाता है, राइट। आई होप क्लियर हुआ होगा आपको। अब वॉली क्या होती है? वॉली कुछ नहीं, फुल टॉस खेल लेना वॉली कहलाती है। जब बॉल को फ्लोर पर आने से पहले ही हवा में शॉट ले लेते हैं हम तो उसको बोला जाता है वॉली, राइट। जो एक टप्पा में खेलते हैं उसकी जगह अगर आप डायरेक्टली भी खेल लेते हैं तो उसको वॉली बोला जाता है, राइट। आई होप क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं। तो अब हम देख रहे हैं टाइप ऑफ प्लेयर्स, राइट। तो सबसे पहले पावर प्लेयर। पावर प्लेयर वो जो कि पावरफुल शॉट खेलते हैं और सामने वाले अपोनेंट को टाइम कम देते हैं, इतना तेज़ शॉट खेलेंगे कि आप रिकवर कर ही नहीं पाएंगे। अगले होते हैं शॉट मेकर, जो कि बिल्कुल एक्यूरेट शॉट खेलते हैं, इतना एक्यूरेट शॉट खेलते हैं कि उनको पता रहता है कि कौन सा शॉट जो है वो किस समय और किस कंडीशन में खेलना है कि सामने वाले को समय या पॉइंट रिकवर करने का मौका ना मिले, राइट। तो अगले होते हैं कौन? रिट्रीवर। रिट्रीवर वो होते हैं जो अपने प्रतिद्वंदी को रिटर्न शॉट और काउंटर शॉट खेलकर जो चकमा दे देते हैं, राइट। कहने का मतलब ये है कि आपको पता कि ये पॉइंट होगा, राइट, तो आपने शॉट खेल दिया, लेकिन सामने वाला प्ले, प्लेयर जो है वो उस चीज़ में माहिर है कि जो पॉइंट वाले शॉट है उसको रिकवर कर लेता है, मतलब जो कठिन कंडीशन में भी रिकवर कर लेता है, या हम ये बोल सकते हैं काउंटर कर देता है, तो उनको क्या बोला जाता है? रिट्रीवर बोला जाता है। और उसके लिए क्या होता है, सामने वाला प्लेयर तैयार नहीं रहता, वो तो समझ रहा रहता है कि पॉइंट मिल ही जाएगा, तो इस टाइप के प्लेयर को क्या बोला जाता है? रिट्रीवर्स बोला जाता है, राइट। एट्रिशनल प्लेयर किनको बोला जाता है? एट्रिशनल प्लेयर किनको बोला जाता है? जो खिलाड़ी अपने अपोनेंट को तेज़ शॉट खेलकर और दौड़ने से दोनों तरीके से मात देते हैं, राइट। कहने का मतलब यह है कि वो दौड़कर रिकवरी करते हैं। कुछ प्लेयर ऐसे होते हैं वो शॉट से रिकवरी करते हैं, लेकिन वो दौड़ने से भी रिकवरी कर लेते हैं और साथ में शॉट भी तेज़ खेलते हैं। इनको क्या बोला जाता है? एट्रिशनल प्लेयर बोला जाता है, राइट। तो आई होप आपको ये प्लेयर्स समझ में आए होंगे। आगे बढ़ते हैं हम। सो गाइज, वीडियो यहीं पर एंड होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आप नए हैं हमारे चैनल में, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर करना। और मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।